हेलो दोस्तों, welcome to only I A S. Date है आज की आठ मार्च दो हज़ार तेईस एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster News Discussion के अंदर। देखो आप आप सभी को सबसे पहले तो बहुत बहुत होली की शुभकामनाएं, ठीक है। अच्छे से आप सेलिब्रेट कीजिएगा इस पर्टिकुलर फेस्टिवल को अपनी फैमिली अपने फ्रेंड्स के साथ। इसके साथ ही एक इंपॉर्टेंट चीज़, आज देखो आठ मार्च है, तो आठ मार्च क्या है? इंटरनेशनल वुमेन्स डे, बिल्कुल ठीक है। तो ये पर्टिकुलर डे ना बहुत इंपॉर्टेंट है हम सभी के लिए, ठीक है, क्योंकि देखो वुमेन की अचीवमेंट चाहे बात करें सोशल, इकोनॉमिक, कल्चरल, पॉलिटिकल, हर जगह पे बहुत ज़्यादा है। ऑल्दो बहुत सारी जगह पर वुमेन को उतनी ज़्यादा हमारे यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी जाती आगे बढ़ने की, पर फिर भी वुमेन ने बहुत ही इंपॉर्टेंट काम किया है, चाहे आप वुमेन राइट्स मूवमेंट देख लो। तो आज के टाइम पे ना इस दिन पे हमें ये चीज़ नोटिस करनी पड़ेगी क्या क्या वुमेन इश्यूज हमें देखने को मिलते हैं। जैसे आप देख लो हेल्थ के केस में देख लो, एजुकेशन हो गया, पॉलिटिकल हो गया, इकोनॉमिक सेंस में वुमेन के पास उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी जाती हैं। तो डेफिनेटली एक हमारे लिए एक रिमाइंडर है कि जो भी जेंडर रिगार्डिंग इश्यूज हैं, जेंडर इक्वालिटी को जो हम अचीव करना चाहते हैं, वुमेन के पास रिप्रोडक्टिव राइट्स हो गया, वायलेंस जो होती है वुमेन के अगेंस्ट, इन सभी को हमें चीज़ें हटाने की ज़रूरत है और एक कहीं ना कहीं जो इक्वालिटी चाहिए हमें इस समाज के अंदर, उसको लाने की तरफ आगे हम कदम बढ़ा सकते हैं। एंड इवन अगर आप नोटिस करोगे ना, आज का इंडियन एक्सप्रेस हो गया या the Hindu हो गया, एक बड़ी ही अच्छी न्यूज़ है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख सकते हो जो ग्रुप कैप्टन है, ठीक है, ग्रुप कैप्टन शैलजा धामी जी, ये पहली Indian air force women officer बन रही हैं to head the front line unit. Basically अगर मैं थोड़ा और आपको डिटेल में बताऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक फ्रंट लाइन कॉम्बैट यूनिट है वेस्टर्न सेक्टर के अंदर, वहां पर ये पहली वुमेन बनेगी ताकि ये कमांड करें एक मिसाइल स्क्वाड्रन को in the western sector facing Pakistan. तो बड़ी ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी ये, ठीक है। इसके साथ ही आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हो नागालैंड के अंदर आप जानते हो अभी रिसेंटली इलेक्शंस हुए थे, उनका रिजल्ट आया था, तो नागालैंड के अंदर पहली वुमेन मिनिस्टर ऑफिस अज्यूम कर रही है। तो ये भी क्लियरली क्या दिखाता है कि जो एक तरह से ग्लास सीलिंग का इफेक्ट था उससे धीरे धीरे महिलाएं बाहर आ रही हैं उसको तोड़कर, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है हमारे लिए, राइट। इसके साथ ही आप एक चीज़ और नोटिस करो, ठीक है, यहाँ पर ना डेटा प्रोटेक्शन बिल की बात करी गई है, पर एक्चुअल में ना ये क्या है, ये अभी वर्क इन प्रोग्रेस है कि गवर्नमेंट सोच रही है कि हम ये चीज़ करें। तो यहाँ पर गवर्नमेंट एक तरह से सोच रही है कि हम क्या, जो हमारा डेटा है, आप जानते हो data is the new oil, तो क्या डेटा हमें दूसरी कंट्रीज में भेजना चाहिए, नहीं भेजना चाहिए, क्या क्रॉस बॉर्डर फ्लो होना चाहिए। तो बहुत बार जैसे बी एन श्री कृष्णा कमेटी की रिपोर्ट थी, उसके बाद गवर्नमेंट ने भी अभी बिल लेकर आई थी, तो काफ़ी सारे चेंजेस इसमें अभी भी शायद होंगे, ठीक है। तो जब फाइनल एक बार बिल आएगा हमारे पास तब हम इसको डिस्कस कर लेंगे। इसके साथ ही एक छोटी सी और चीज़ देखो, आज होली है, ठीक है, तो कल यानी कि नाइन्थ मार्च को ना इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज़पेपर आता है ना ही हिंदू का न्यूज़पेपर आता है। तो कल आप ये मत सोचना कि सर ने प्रीलिम बूस्टर क्यों नहीं डाला, वो उसके पीछे नहीं डालने का ये रीज़न है कि कल न्यूज़पेपर ही नहीं आएगा, ठीक है। तो अब हम मिलेंगे आपके साथ दस तारीख को, ठीक है, नाइन्थ को हम नहीं मिलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। कल मैंने आपको Homework दिया था गल्फ कॉपरेशन काउंसिल के मेंबर्स के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जी सी सी, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल। तो जब मैं बात करता हूँ जी सी सी की, तो यहाँ पर बात हो रही है, दरअसल में आप देख रहे हो यहाँ पर जो मिडल ईस्ट वाला एरिया है ना, उसकी टोटल मैं छह कंट्रीज की बात कर रहा हूँ। सर ये छह कंट्रीज कौन सी हैं? These are Saudi Arabia, यहाँ पर आपको कुवैत देखने को मिलेगा, बहरीन हो गया, यहाँ पर कतर हो गया, U A E United Arab Emirates and साथ ही साथ ओमान। तो ध्यान रखना ये छह कंट्रीज यहाँ पे हमें देखने को मिलती हैं। And G C C is what? G C C is a kind of political and economic alliance of these six Middle Eastern countries. इनके हेडक्वार्टर्स हमें देखने को मिलते हैं सऊदी अरेबिया के अंदर, रियाद के अंदर। इन सभी का फॉर्मेशन हुआ था नाइनटीन एटी वन के अंदर, ताकि क्या कर पाएँ, देखो ये छह कंट्रीज है ना, आपस में मेंबर स्टेट्स के बीच में थोड़ा इंटरकनेक्शन हो गया, इनके बीच में कोऑर्डिनेशन बढ़ पाए। इनका फोकस था आने वाले टाइम के अंदर हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी को कैसे प्रमोट कर सकते हैं, अलग अलग सेक्टर्स हैं, इंडस्ट्री हो गया, माइनिंग, एग्रीकल्चर, इन सभी के अंदर हम कैसे कोऑर्डिनेशन किया जा सकता है। इस वजह से इस ग्रुप की फॉर्मेशन हुई थी नाइनटीन एटी वन के अंदर, जिसके हेडक्वार्टर्स रियाद सऊदी अरेबिया के अंदर देखने को मिल जाएंगे। अब इंडिया के पर्सपेक्टिव से सर जी सी सी इंपॉर्टेंट क्यों है? देखो गल्फ कंट्रीज जो है ना, इंडिया की one of the top trading partners हैं। सर वो कैसे? देखो बहुत सारा एनर्जी जो है, एनर्जी इंपोर्ट इंडिया में होता है, ठीक है। साथ में ही हम क्या देख रहे हैं कि हाइड्रोकार्बन इंडिया का जो सेक्टर है उसके थ्रू हम सोच रहे हैं कुछ इन्वेस्टमेंट्स गल्फ के अंदर करी जाएं। इसके साथ ही ना हमारे जो नियरली सत्तर लाख से भी ज़्यादा लोग हैं जो यहाँ पर गल्फ एरिया के अंदर काम कर रहे हैं, ठीक है, माइग्रेंट वर्कर्स की मैं बात कर रहा हूँ। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो उस वजह से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ में इंडिया इनके साथ काफ़ी कोऑर्डिनेट कर रहा है in the field of counter terrorism. Security cooperation कैसे बढ़ाई जा सकती है, डिफेंस कोऑपरेशन भी हम यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं। तो इस वजह से ये पूरा का पूरा area including Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Qatar, U A E and Oman, इन सभी के नाम आप याद रखोगे क्योंकि इंडिया का कोऑर्डिनेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, तो डेफिनेटली हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। प्लस मैपिंग भी हमने इनकी देख ली कि कौन सी कंट्रीज इन्वॉल्व है कौन सी नहीं है, राइट। अब कल के लिए सर क्या Homework है? कल के लिए मतलब नेक्स्ट क्लास के लिए, टेंथ के लिए, वो है बिम्स्टेक का। तो बिम्स्टेक के आप थोड़ा इनके मेंबर कंट्रीज देखिए कौन सी है, नीचे कमेंट में मुझे बताना कौन सी कंट्रीज है, प्लस थोड़ी मैपिंग भी करने की कोशिश करना, फिर नेक्स्ट क्लास में हम इनको देख लेंगे। कल का वीडियो शायद कुछ लोगों ने देखा नहीं है, तो जिन्होंने कल का वीडियो मिस हो गया था तो मेक श्योर वो भी देख लें, तो क्योंकि आपके पास एक छुट्टी भी है कल की, तो अच्छे से चीज़ें आप जो भी बैकलॉग है प्लीज़ उसको अच्छे से आप कवर कर लीजिएगा। आगे चलते हैं।
एक इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करनी है, that is Swamih fund. देखो स्वामी की पहले तो फुल फॉर्म देखो, फुल फॉर्म है special window for affordable and mid income housing investment fund. अब यहाँ पर आप नोटिस करो, पहले बात किसकी हो रही है, affordable and mid income housing की हो रही है। कोई बहुत हाई इनकम वाले लोगों की बात नहीं हो रही, उनके घरों की बात नहीं हो रही, यहाँ बात हो रही है affordable and mid income housing की। दरअसल में ना होता क्या है, कई बार ना मान लो एक कोई बिल्डर है, ठीक है सर, बिल्डर ने ना कोई प्रोजेक्ट बना रहा था, किन के लिए, इनके लिए, affordable and mid income housing के लिए, वो घर वगैरह बना रहे थे, पर बीच में कई बार हो सकता है पैसे की कुछ कमी आ गई, कुछ पैसे की किल्लत आ गई, ऐसी तो सिचुएशन हो सकती है बिल्कुल। तो इस वजह से ना कई बार ये प्रोजेक्ट ना बीच में ही रुक जाते हैं, ये प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हो पाते। तो यहाँ पर इस तरह के प्रोजेक्ट्स, वहां पर इनको एक फंड बना दिया गया है। इस फंड का यूज होगा ताकि जो स्टॉल्ड प्रोजेक्ट्स हैं ना, जो रुके हुए प्रोजेक्ट्स हैं, इनको कहीं ना कहीं कंप्लीट कर दिया जाए। एक कंडीशन छोटी सी और है, ये जो बिल्डर का प्रोजेक्ट है ना, ये रेरा के साथ ये रजिस्टर होना चाहिए। सर ये रेरा क्या है? रेरा है रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी। हमने रेरा के बारे में पिछले लेक्चर्स के अंदर पढ़ा भी था, तो आप सभी जानते होंगे कि ये क्या है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। तो अभी न्यूज़ में क्या है, न्यूज़ में ये है कि इस पर्टिकुलर फंड के थ्रू बीस हज़ार घरों की कंप्लीशन हो गई है ओवर बारह हज़ार करोड़। तो दरअसल में जो Swamih Fund था ये दो हज़ार उन्नीस में हमें देखने को मिला था, वहां से ये कंटिन्यू हुआ है। तो क्या है, एक तरह से सोशल इंपैक्ट फंड है। सोशल इंपैक्ट क्यों? क्योंकि लोगों के घर बन रहे हैं ना, ठीक है। तो जो कि क्या हो चुके हैं, जो कि स्ट्रेस्ड हैं और स्टॉल्ड, स्टॉल्ड मतलब रुके हुए, लोगों के जो रिहायशी घर हैं जो रुके हुए हैं, उसकी यहाँ पे बात करी जा रही है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या था, stressed and brown field properties. अब दो वर्ड्स आए हैं, एक वर्ड है स्ट्रेस्ड, एक है ब्राउन फील्ड। स्ट्रेस तो मीनिंग आप समझ गए, कहीं ना कहीं कि पैसे की किल्लत की वजह से वो चीज़ रुकी हुई है, तो उसके इसमें बात हो रही है। सर ब्राउन फील्ड क्या होता है? देखो जो भी प्रोजेक्ट होते हैं ना, दो तरह से हो सकते हैं, एक होता है ग्रीन फील्ड, एक होता है ब्राउन फील्ड। जब बात करते हैं ग्रीन फील्ड की, ग्रीन फील्ड मतलब बिल्कुल नए से, ठीक है ना, बिल्कुल नए से, बिल्कुल स्क्रैच से कोई चीज़ बनाना is known as green field. Brown field का मतलब क्या होता है कि ऑलरेडी कोई स्ट्रक्चर एग्जिस्ट है, उसमें कुछ चेंजेस या फिर उसमें कुछ एडिशंस की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, उनको बोला जाता है ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट्स या ब्राउन फील्ड प्रॉपर्टीज। तो यहाँ पर ध्यान रखना, Swamih Fund के अंदर हम ग्रीन फील्ड की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं किसकी, ब्राउन फील्ड की। तो ये हो गया स्ट्रेस्ड का मतलब भी और ब्राउन फील्ड का मतलब भी। I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। सर पैसा कहाँ से आया है? देखो पैसा यहाँ पे स्पॉन्सर किया गया है हमारी यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा, ठीक है। साथ में जो हमारी कुछ इंश्योरेंस कंपनीज हो गया, पेंशन कंपनीज हो गया, बैंकर्स, उनके द्वारा भी इस फंड के अंदर पैसा आया है। तो स्पॉन्सरशिप है by union finance ministry. Manage किसके द्वारा किया गया है? स्टेट बैंक ग्रुप का S B I cap venture limited, इनके द्वारा, ठीक है। तो इस तरह से आप नोटिस कर सकते हो ये इसका काम, ये सारी चीजें कि इन सभी चीजों को देखना। तो डेफिनेटली यहाँ पर आप सेंटर के हिसाब से अगर हम बात करें तो Swamih Fund के पास one of the largest domestic state private equity terms teams हैं, जो कि फोकस करती है कि कैसे जो स्ट्रेस्ड प्रॉपर्टीज हैं उनके ऊपर वर्क किया जाए, उनको अच्छे से जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर दिया जाए। तो ये हो गया हमारा Swamih Fund. अब Economy के साथ ही लिंक्ड एक मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ, दो हज़ार बाईस में पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्राई करना, अगर नहीं भी दिक्कत आएगी, मतलब नहीं भी समझ आएगा, तो कल हम कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है ये भी अच्छे से कर लेंगे। पर इस तरह के क्वेश्चन यूपीएससी बार बार पूछता है, ईजी क्वेश्चन है तो आप आराम से कर सकते हो, अदरवाइज हम कल इसको अच्छे से डिस्कस कर ही लेंगे। इसके साथ ही कल मैंने आपको एक ना क्वेश्चन दिया था regarding open source digital platform. इसको एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये चीज़ क्या होती है। सर देखो, एक होता है हमारे पास क्लोज्ड सोर्स, एक होता है ओपन सोर्स। आप लोगों ने देखा होगा ना कि कुछ <clears throat> software का एक ना सोर्स कोड होता है, ठीक है। अभी जो सोर्स कोड है उसके पीछे का जो वर्किंग है वो सिर्फ और सिर्फ उसके ऊपर उसके ऊपर कंट्रोल किसका होता है। अगर तो मान लो इसके ऊपर जो कंट्रोल है वो जिस पर्सन ने इसको क्रिएट किया है या फिर जिस टीम या जिस ऑर्गेनाइजेशन ने उसको क्रिएट किया है, सिर्फ वही उसको कंट्रोल कर पाए, तो उसको क्या बोलेंगे, क्लोज्ड सोर्स। पर सर ओपन सोर्स में क्या होगा? ओपन सोर्स के अंदर क्या होगा कि कोई भी इंसान इस पर्टिकुलर सोर्स कोड को चेंज कर सकता है, उसको देख सकता है, उसको मॉडिफाई कर सकता है, उसको इन्हेंस कर सकता है। आई बात समझ में? कहने का पॉइंट ये है, क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर के अंदर क्या होता है, जो सोर्स कोड होता है ना उसके ऊपर जितना भी कंट्रोल होता है वो उसी पर्टिकुलर पर्सन या उसी पर्टिकुलर टीम या उसी पर्टिकुलर कंपनी का कंट्रोल होता है, और कोई उसको ना छेड़ सकता है, ना कुछ इन्हेंस कर सकता है, ना मॉडिफाई कर सकता है। ओपन सोर्स के अंदर क्या होता है, कोई भी इंसान उसको देखे, कोई भी इंसान उसको चेंज करे, कोई भी इंक्रीज करे, anything can be done on that open source software. आई बात समझ में? तो ये तो पहले तो मीनिंग हम समझ गए सर ओपन सोर्स का मीनिंग क्या है। अब देखो एक एक करके इनको भी समझ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। आरो, आरोग्य सेतु, आरोग्य सेतु क्या है? देखो याद करो जब कोविड नाइन्टीन था, ठीक है, वैसे तो अभी भी है, तो उस टाइम पे कॉन्टैक्ट को कैसे ट्रेस किया जाए उसके लिए ना देखा जाए कि आपकी कितनी पॉसिबिलिटीज है, अच्छी सारी चीज़ें कोविड नाइन्टीन को बेसिकली थोड़ा मैनेज करने के लिए, सेल्फ असेसमेंट करने के लिए ये ऐप बनाई गई थी by N I C, National Informatics Centre, जो किसके अंदर आता है बताओ बताओ कौन सी ministry? MeitY ministry, Ministry of Electronics and Information Technology, उसके अंतर्गत आता है। तो ये भी ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म ही है। उसी तरह से कोविन आप जानते हो सर, कोविन भी हमें पता है कोई वैक्सीन वगैरह के लिए था, ठीक है ना, कैसे उसको मैनेज करना है, तो ये भी हमें देखने को मिला था कि ये भी ओपन सोर्स के अंदर ही है, और ये किसके द्वारा था, Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा। उसी तरह से सर डिजी लॉकर, डिजी लॉकर के अंदर तो आप भी अपने डॉक्यूमेंट्स रखते होंगे ना, कि आप लोगों ने भी अपने जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, मान लो आधार हो गया, अपना ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, या जो पैन कार्ड हो गया, उसको आप कहीं ना कहीं आराम से यहाँ पे स्टोर कर सकते हो। तो ये गवर्नमेंट के द्वारा इंडियन सिटीजन्स को ऑफर किया जाता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स इसके अंदर स्टोर करो। ये डिजी लॉकर है और ये भी ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर ही बिल्ट हुआ है। लास्ट है दीक्षा। सर दीक्षा क्या है? देखो दीक्षा है डिजिटल या इन, इन, आ, हाँ digital infrastructure for knowledge sharing. ये ना एजुकेशन के साथ थोड़ा लिंक्ड है, तो हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत जो एन सी ई आर टी आता है, National Council for Education Research and Training, उनके द्वारा एक तरह का प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हमारे टीचर्स हो गया, हमारे स्टूडेंट्स हो गया और पेरेंट्स हो गया, वो एक तरह से देखते हैं कि लर्निंग मटेरियल करिकुलम के हिसाब से है या नहीं है, ये सारी चीज़ें इसके द्वारा देखी जाती हैं। तो ये हो गया दीक्षा, तो ये भी ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू वर्क करता है। तो यहाँ पर चारों के चारों यहाँ पे आपके सही आंसर थे। देखो एक्चुअल में ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने का तरीका यही होता है, एक तो जो चीज़ लिखी हुई है उसको आप समझो कि क्या मीनिंग है, प्लस साथ ही साथ जितनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको मिल पाए ना उतना अच्छा है, क्योंकि कल को हो सकता है कि आरोग्य सेतु के ऊपर डेडिकेटेड क्वेश्चन आ जाए या फिर डिजी लॉकर के ऊपर आ सकता है। ऊपर से आपने अगर नोटिस किया होगा ना, अगर आप लोगों ने इकोनॉमिक सर्वे वगैरह पढ़ा है अपने एंड पे खुद से, तो वो चीज़ें भी डिजी लॉकर वगैरह के ऊपर इकोनॉमिक सर्वे में मल्टीपल टाइम्स बात करी है, कोविन के ऊपर मल्टीपल टाइम्स बात करी है। इवन मैं भी आपके साथ ना डिस्कशन आपके मतलब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उसकी भी, बहुत जल्दी आपको इकोनॉमिक सर्वे की वीडियोस भी यूट्यूब पे डेफिनेटली आने वाले लेक्चर्स के अंदर मिल जाएंगी, तो मेक श्योर आप उनको भी देखो, तो आपको बहुत हेल्पफुल होने वाली है। आगे चलते हैं, अगला टॉपिक है हमारा R T I S, real time train information system. देखो नाम से ही क्लियर है, रियल टाइम, रियल टाइम मतलब जैसे जैसे चीज़ें अपडेट होती जा रही हैं वैसे वैसे उनका हमें पता लगता जा रहा है। तो इंडियन रेलवेज ने एक प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया है जिसके बेसिस के ऊपर क्या होगा, हम रियल टाइम ट्रेन मूवमेंट को ट्रैक कर पाएंगे यूजिंग what, satellite imagery, ठीक है, इसके द्वारा इसको यूज किया जाएगा। तो R T I S को किसके द्वारा डेवलप किया गया है, by Indian Railways and ISRO, ठीक है, Indian Space Research Organisation. Currently इसको एग्जीक्यूट किया जा रहा था by C R I S, Centre for Railway Information System, जो कि क्या है, रेलवेज मिनिस्ट्री के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरह की चीज़ों के इंफॉर्मेशन सिस्टम को अच्छे से हैंडल करती है। अब इसका काम क्या होगा R T I S का, देखो खुद सोचो, किसी टाइम पे हम देख सकते हैं कि अच्छा कौन सी रेलवे कहाँ पर चल रही है, कौन सी ट्रेन कहाँ पर है, बिल्कुल रियल टाइम के ऊपर हम उनको ट्रैक कर पाएंगे। तो कोई भी दिक्कत आती हो एग्जैक्ट हमें पता लग जाएगा कि यार ये ट्रेन यहाँ पर रुकी हुई है या फिर ये ट्रेन इतने टाइम में यहाँ पर पहुंच जाएगी, तो उनकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, लॉजिस्टिक्स कॉस्ट को हम कम कर पाएंगे, ठीक है, उसका कैसे अराइवल होगा, कब डिपार्चर होगा, बहुत अच्छे से हम इसको प्लान कर पाएंगे। साथ में सोचो कल को कुछ मतलब मान लो कि कोई एक्सीडेंट हो गया या फिर कुछ फ्लड्स या लैंडस्लाइड इस तरह की सिचुएशन आ जाती है, तो वहां पर हमें एक ट्रेन की एग्जैक्ट लोकेशन मिल जाएगी ना, तो बड़ी तेजी से हम वहां पर कुछ भी मदद पहुंचानी हो वो मदद वहां पे पहुंचाई जा सकती है। तो ये सारे बेनिफिट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अभी तक चार हज़ार से भी ज़्यादा लोकोमोटिव्स के अंदर हमने इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी को इंस्टॉल किया है और आने वाले टाइम के अंदर और भी लोकोमोटिव्स को इसके अंदर हम इंस्टॉल करते रहेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Yuva Utsav, जो हमारे minister of union minister of youth affairs and sports हैं, उन्होंने लॉन्च किया है Yuva Utsav India at two zero four seven from I I T Ropar in Punjab.
अब यहाँ पर क्या है, ये क्यों लॉन्च किया गया है? देखो हमारे यूथ के अंदर एक तरह की देशभक्ति की भावना, पेट्रियोटिज्म हो गया, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की जो वैल्यूज थी उनकी भावना को एक तरह से वापस से जगा पाएं, उसको करने के लिए ये चीज़ करी गई है। सर कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है इसको? इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है बाय नेहरू युवा केंद्र संगठन। अब यहाँ पर कौन इसको लीड कौन करेगा? हमारे कुछ यंग आर्टिस्ट हो गया, राइटर्स हो गया, फोटोग्राफर्स जो ट्रेडिशनल आर्ट को प्रैक्टिस करते हैं, ये सारे इसको लीड करेंगे इस मूवमेंट को। तो एक तरह से पता लगा कि यार इंडिया का जो कल्चर है कितना यूनिक है, कितना अच्छा है, तो उन सभी को हम सेंटर स्टेज पे लेके आ पाएंगे एंड अकॉर्डिंगली हमारा जो यूनिटी है एक तरह से, और साथ ही साथ जो पेट्रियोटिज्म की भावना है, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की भावना है, वो हमारे लोगों के अंदर आ पाएगी। अब यहाँ पर नोटिस करो इसकी थीम, इसकी थीम ना पंच प्रण है। सर ये पंच प्रण क्या है? देखो मैं आपको बताता हूँ। अभी जो दो हज़ार बाईस मतलब हाँ जो छह महीने पहले हमारा इंडिपेंडेंस डे था ना, पंद्रह अगस्त वाला, उस पर्टिकुलर डे पे क्या हुआ, हमारे प्रधानमंत्री जी ने स्पीच दी, उसमें उन्होंने जिक्र किया था पंच प्रण का। पंच प्रण, प्रण तो जानते हो ना, प्रण प्रण मतलब एक तरह के ऑब्जेक्टिव कह लो या फिर एक तरह के रेजोल्यूशन कह लो। जैसे एक आप प्रण नहीं ले लेते कि मैं ये प्रण करता हूँ कि मैं ये चीज़ करूंगा, तो इस तरह से हमारे देश ने ना ये प्रण लिए हुए हैं। सर प्रण क्या है हमारे? एक तो पहला है कि हम डेवलप्ड कंट्री बनेंगे, ठीक है। आप मुझे इसका ईयर बताना कि प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने कौन सा ईयर दिया हुआ है कि कब तक हम डेवलप्ड कंट्री बन जाएंगे। दूसरा जैसे फॉर एग्जाम्पल है कि अपने दिमाग में से ना कोई भी जो गुलामी की भावना है, स्लेवरी या कॉलोनियल माइंडसेट, ये सभी ट्रेसेस को हटाना, अपना जो हेरिटेज है और लेगेसी है उसके अंदर प्राइड लेना, यूनिटी एंड सॉलिडारिटी के अंदर बिलीव करना, और एक तरह की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी सिटीजन्स के अंदर होनी चाहिए, ठीक है, ड्यूटी एक तरह से होनी चाहिए। तो ये सारे हमारे क्या थे, प्रण, पंच प्रण की बात करी गई थी पंद्रह अगस्त को प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। तो ये सारी चीजें ही इसकी थीम हमें Yuva Utsav की देखने को मिल जाती हैं। अब कल एक क्वेश्चन दिया था दो हज़ार बीस का, इंडियन डेजर्ट नेशनल पार्क का, ये भी काफी इजी क्वेश्चन है, देखो बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड तो हमने कल पढ़ा ही था, ठीक है, मैंने बताया भी था आपको ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। साथ में हमने वो भी डिस्कस किया था कि राजस्थान हो गया या और भी, मतलब राजस्थान में मेजरली हमें देखने को मिलती है ये। तो वहाँ पर क्या होता है कि बिजली की तारों के अंदर कई बार आ जाते हैं ये, उस वजह से इनकी डेथ हो जाती है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हमने कल पढ़ी थी। तो definitely desert national park great Indian bustard का तो नेचुरल हैबिटेट है। इसके अलावा जरा एक बार स्टेटमेंट टू पढ़ो। स्टेटमेंट टू क्या कह रही है, there is no human habitat inside the park, और स्टेटमेंट वन कह रही है it is spread over two districts. अब देखो दो डिस्ट्रिक्ट में मान लो अगर फैला हुआ है और आप सोचो कि वहां पर एक भी पर्सन नहीं रहता, कोई भी ह्यूमन हैबिटेशन है ही नहीं पार्क के अंदर। ये स्टेटमेंट ना इस तरह की एक्सट्रीम स्टेटमेंट यूपीएससी दे देता है कि आप देखो पार्क तो नेशनल पार्क कितने बड़े होते हैं कि एक भी पर्सन नहीं रहता, no human habitation in the park. क्या आप सोच सकते हो ऐसी situation? The answer is no. तो दरअसल में ना यूपीएससी कई बार ना इस तरह के आपको वेग स्टेटमेंट बना के देता है जो कि आपको हेल्प करते हैं आंसर तक पहुंचने में। और देखो जैसे ही आपने नोटिस किया ना कि भैया सेकंड स्टेटमेंट गलत है, ह्यूमन नेशनल पार्क के अंदर थोड़ी बहुत तो ह्यूमन हैबिटेशन होगी, हो सकता है कम हो, पर ऐसा थोड़ी होगा बिल्कुल ही नहीं है। तो स्टेटमेंट स्टेटमेंट टू जैसे ही आप गलत करोगे ना, आपका आंसर ऑटोमेटिकली आपके सामने आ जाएगा। ये कुछ स्किल्स होते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के थ्रू जो हमें सीखने पड़ेंगे। बहुत सारे लोग ना कमेंट्स में लिखते रहते हैं सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मत कराओ मत कराओ मत कराओ, लंबा हो रहा है वीडियो। देखो ट्रस्ट मी, मतलब मुझे पता है थोड़ा बहुत वीडियो लंबा हो जाता है, पर एक्चुअल में आप नोटिस करो हमारा प्रीलिम्स काफी नजदीक आ रहा है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो पढ़ने ही हैं, प्लस थोड़ा बहुत कि कैसे एग्जाम के अंदर हमें क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, तो वो स्किल्स भी मैं थोड़े बहुत आपको इम्पार्ट करना चाहता हूँ ताकि आपको बहुत हेल्प हो पाए आने वाले प्रीलिम्स के अंदर, इसलिए दे रहा हूँ। जिनको तभी भी दिक्कत है कि नहीं वीडियो लंबा हो रहा है, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाले वो वीडियो वाला जो जहाँ पे मैं डिस्कस करता हूँ ना, वो स्किप कर दिया करो, ठीक है। आपके पास यूट्यूब में ऑप्शन होता है कि नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहो, पाँच सेकंड आगे फॉरवर्ड करते रहो, वो स्किप कर दो, ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, but please it is important for your exam और आपकी भलाई के लिए ही मैं डिस्कस कर रहा हूँ, और कोई रीज़न नहीं है, वरना मुझे भी तो एफर्ट लगता है, मैं मिस मैं स्किप कर दूंगा, ठीक है ना, बट उसका पॉइंट नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आपको जितनी हेल्प हो पाए प्री प्रीलिम्स के अंदर उतनी हेल्प कर पाऊँ, ठीक है ना। तो इसलिए ज़रूरी है इसको समझा करो इस बात को। पाँच मिनट वीडियो लंबा बन जाएगा, उससे क्या हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला टॉपिक है हमारा E T I A S, European travel information and authorisation system. अब ये क्या चीज़ है सर? देखो दो हज़ार चौबीस से ना साठ से भी ज़्यादा कंट्रीज, एक्चुअल में टोटल नंबर सिक्सटी थ्री के आसपास है, तो मोर देन सिक्सटी कंट्रीज से भी जो ट्रैवलर्स होंगे जो अभी शेंजन एरिया के अंदर जाते हैं बिना किसी वीज़ा के, समझने की कोशिश करना, शेंजन एरिया के अंदर जाते हैं बिना किसी वीज़ा के, उनको अब ये ट्रैवल ऑथराइजेशन लेनी पड़ेगी। देखो जैसे मान लो आप एक आप इंडियन हो, ठीक है, आप इंडिया से जो शेंजन एरिया है, मैं बताऊंगा शेंजन एरिया क्या है, जो यूरोप वाला एरिया है, मैं एग्जैक्ट बताऊंगा भी और। तो इस एरिया में अगर हमें जाना होता है ना, हमें चाहिए होता है वीज़ा, पर बहुत सारी और कंट्रीज हैं दुनिया के अंदर जिनको इस एरिया में जाने के लिए वीज़ा की ज़रूरत नहीं होती, तो सर वो ऐसे ही जा सकते हैं? The answer is yes, पर अब उनको एक तरह का ट्रैवल ऑथराइजेशन लेना पड़ेगा, that is known as what E T I S, European travel information and authorisation system, इसका मीनिंग है E T I S. तो ये ध्यान रखना, ये वीज़ा नहीं है, ये बस ऑनलाइन सिस्टम है एक तरह का, जहां पर देखा जाएगा कि अच्छा कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा, ठीक है, कौन आ रहा है और कैसे आ रहा है। तो जो भी वीज़ा एग्जेम्प्ट कंट्रीज, मतलब जिन पे वीज़ा नहीं लगता, जब वो शेंजन एरिया के अंदर आएंगे तो एक तरह से उनको बस ऑनलाइन सिस्टम के अंदर एक तरह की रजिस्ट्रेशन करानी पड़ेगी, ताकि हम थोड़ा बॉर्डर सिक्योरिटी हो गया और जो इलीगल माइग्रेशन होता है इन कंट्रीज से उसको एक तरह से रोका जा पाए। अभी क्या होता है ना, अभी अगर मान लो इन सिक्सटी या सिक्सटी थ्री कंट्रीज में से कोई भी इंसान जाना चाह रहा है तो नब्बे दिनों तक वो बिना किसी चीज़ के जा सकता है, ना कोई वीज़ा चाहिए उसको, ना कोई ऑथराइजेशन चाहिए, तो नब्बे दिनों तक आराम से जा सकता है for business and travel purposes, ठीक है, काम करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए नहीं, बिजनेस और टूरिज्म के लिए वो जा सकता है। पर अब जब से ये E T I S लग जाएगा दो हज़ार चौबीस से, उनको एक तरह की फीस देनी पड़ेगी, तो ऑनलाइन ऑथराइजेशन यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पर इन कंट्रीज के अंदर सर कौन सी कंट्रीज आती हैं, जैसे U S, Canada, Australia, New Zealand, U K, इस तरह की कंट्रीज आती हैं। ध्यान रखना इंडिया इसमें नहीं आती। सर इंडिया क्यों नहीं आती? क्योंकि इंडियंस को तो वीज़ा चाहिए भैया, शेंजन एरिया के अंदर जाने के लिए हमें वीज़ा चाहिए, इन कंट्रीज को नहीं चाहिए, इसलिए इनके ऊपर एक तरह का E T I S लगने वाला है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ये शेंजन एरिया क्या है? देखो शेंजन एरिया एक ऐसा जोन है जहां पर सत्ताईस यूरोपियन कंट्रीज होती हैं जिन्होंने क्या किया है, एक तरह से अपने इंटरनल बॉर्डर्स को एक तरह से खत्म ही कर दिया है, ताकि कोई पर्सन एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाए, बड़े आराम से जाए, लोगों का मतलब अनरिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट हो पाए। उस चीज़ को टैकल करने के लिए ये शेंजन एरिया हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब नोटिस करना, शेंजन एरिया के अंदर ज़्यादातर जो यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज हैं वो कवर होती हैं एक्सेप्ट आयरलैंड, एंड साथ ही साथ कुछ नई कंट्रीज भी आने वाली हैं, रोमेनिया, बुल्गारिया, साइप्रस, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। अब नोटिस करो कुछ कंट्रीज हैं नॉर्वे, आइसलैंड, स्विट्जरलैंड और लाइकनस्टाइन, ये यूरोपियन यूनियन की मेंबर नहीं है बट शेंजन जोन में जरूर आती हैं, ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है। तो ये कंट्रीज स्विट्जरलैंड, लाइकनस्टाइन, आइसलैंड और Norway, these are not members of European Union but they are part of Schengen zone, ये आपको ध्यान से रखना है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is I B C A, International Big Cat Alliance. अब इंडिया ने रिसेंटली प्रपोज किया है, ठीक है, ये प्रपोज है अभी, ठीक है, कि हम लॉन्च करेंगे क्या, I B C A, International Big Cat Alliance, ताकि हम जो बड़ी कैट्स हैं उनको प्रोटेक्ट कर पाएं। सर ये बड़ी कैट्स क्या होती हैं? देखो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सेवन मेजर बिग कैट्स की। What are those? Tiger, lion, leopard, snow leopard, puma, jaguar and cheetah, इनकी यहाँ पे बात करी जा रही है। तो एक तरह का ये प्रपोज्ड है कि हम एक तरह का अलायंस बनाएंगे ताकि इन सभी सेवन मेजर बिग कैट्स की हम एक तरह से कंजर्वेशन कर पाएं। तो यहाँ पर फंडिंग दी जाएगी कितनी, हंड्रेड मिलियन डॉलर की। यहाँ पर सत्तानवे रेंज कंट्रीज के लिए इसकी मेंबरशिप ओपन होगी। सर कौन सी कंट्रीज हैं ये? जहां पर ये मिलते हैं, ठीक है, यहाँ पर जहां पर ये बिग कैट्स मिलती हैं उनके लिए ओपन है। साथ ही साथ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या कुछ और जो इंटरेस्टेड नेशंस होंगे उनके लिए भी मेंबरशिप ओपन करी जाएगी। पर ध्यान रखना ये सिर्फ अभी प्रपोज्ड है, ये बना नहीं है, ठीक है, प्रपोज्ड है एक तरह से। तो यहाँ पे काम क्या होगा इस अलायंस का कि आपस में मिलकर ना हम देखें कि यार हमारे यहाँ पे ये प्रैक्टिस हमने करी, उससे बिग कैट का प्रोटेक्शन हो गया, तो आप लोग भी ये चीज़ करो। तो इस तरह से आपस में अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंप्रूव होगा, साथ ही साथ आपस में पार्टनरशिप हो गया, इको टूरिज्म हो गया, ये सारी चीज़ें भी अकॉर्डिंगली इंक्रीज होती रहेंगी। तो पाँच साल में जो होगा ना, पहले पाँच साल में तो इंडिया एक तरह से असिस्टेंस देगा कितनी, हंड्रेड मिलियन डॉलर की। उसके बाद ये I B C है ना अपने आप को खुद सस्टेन कर लेगा, जैसे मेंबरशिप फीस हो गया, किसी और इंस्टीट्यूशन ने कुछ ना कुछ पैसे दे दिए, कुछ प्राइवेट सेक्टर की तरफ से कॉन्ट्रीब्यूशन आ गया, तो फिर बाद में अपने आप से सेल्फ सस्टेन हो जाएगा। इसका गवर्नेंस स्ट्रक्चर कोई इस तरह से होगा कि हमारे पास एक होगी जनरल असेंबली, जहां पर जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं वो आ जाएंगी, साथ में होगा एक काउंसिल, ठीक है, यहाँ काउंसिल के अंदर होंगे सात से लेकर पंद्रह मेंबर कंट्रीज, जिनको इलेक्ट करेगी कौन, जनरल असेंबली इलेक्ट करेगी for a term of five years. And साथ ही साथ इसका अकॉर्डिंगली जनरल असेंबली के द्वारा एक I B C A secretary general भी एक स्पेसिफाइड टर्म के लिए अपॉइंट किया जाएगा। तो इस तरह से ये वर्क करने वाला है। अब इन्हीं पर्टिकुलर चीज़ों के ऊपर मैं आपको पांच क्वेश्चन दे रहा हूँ, मेक श्योर कि आप इन पर्टिकुलर पांचों क्वेश्चन का आंसर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे। कल जो मैंने क्वेश्चन दिए थे उनका एक बार मैं आपको क्विकली आंसर देता हूँ।
ग्रेट इंडियन बस्टर्ड क्या स्टेट बर्ड है राजस्थान का? बिल्कुल, अभी भी डिस्कस किया था। मालाबार ट्री टोड क्या क्रिटिकली इंडेंजर्ड है? The answer is false. सिर्फ फॉल्स क्यों है? क्योंकि दरअसल में ये इंडेंजर्ड है। कल पढ़ा था ना मौलम नेशनल पार्क के आसपास का एरिया जो कि हमें वेस्टर्न घाट्स में देखने को मिलता है, गोवा के अंदर हमने देखा था, तो वहां पर ये इंडेंजर्ड है, ये हमें अच्छे से पता है। आरबी कोर्ट्स क्या ये ट्राई कर सकते हैं सभी तरह के ऑफेंसेस के लिए except for murder and rape of civilian? The answer is true. चौथा स्टेटमेंट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड क्या इंडेंजर्ड है? नहीं सर, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, तो स्टेटमेंट फोर फॉल्स हो जाएगी। U I D F urban infrastructure development fund क्या एन एच बी मेंटेन करेगा, मैनेज करेगा? The answer is true. तो ये स्टेटमेंट इस तरह से हो जाएगी। इसके अलावा एक छोटी सी और चीज, मैंने आपसे कल पार्डनिंग पावर के रिगार्डिंग भी क्वेश्चन पूछा था, तो एक था पहला उसमें है पार्डन। पार्डन का मीनिंग होता है जब प्रेसिडेंट साहब क्या करते हैं, जो कन्विक्ट होता है उसकी सेंटेंस भी और कन्विक्शन भी उसको बिल्कुल खत्म कर देते हैं, बिल्कुल कंप्लीटली अब्जॉर्व कर दिया, उसको बोलते हैं पार्डन। फिर दूसरा आ जाता है हमारे पास रिस्पाइट, ठीक है, क्विकली रिवाइज ही कर रहे हैं। रिस्पाइट के अंदर क्या होता है ना कि जो एक्चुअल में किसी स्पेशल कंडीशन की वजह से, ठीक है, किसी स्पेशल कंडीशन की वजह से हम क्या करते हैं, एक लेसर सेंटेंस उसको मिलती है। सर जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक वुमेन है, उसने कुछ ऑफेंस किया है पर वो प्रेग्नेंट है, तो हो सकता है इसकी वजह से प्रेसिडेंट साहब उसकी जो सेंटेंस है उसको कम कर दिया जाए, ठीक है। तो स्पेशल कोई ना कोई पावर्स होती है, मतलब स्पेशल केस होता है यहाँ पे। इसी तरह से हमें एक देखने को मिलता है रेमिट। सर रेमिट या रेमिशन, यहाँ पर क्या होता है रेमिशन के अंदर, यहाँ पर क्या होता है कि आपने ना प्रेसिडेंट साहब ने क्या किया, जो पीरियड ऑफ सेंटेंस है वो कम कर दिया। जैसे मान लो किसी को पांच साल के लिए रिग्रेस इंप्रिजनमेंट मिली थी, तो प्रेसिडेंट साहब बोलेंगे कि नहीं इसको दो साल का कर दो। तो ये होता है रेमिशन के अंदर। पर ध्यान में रखना ये पहले भी टाइप ऑफ पनिशमेंट वही थी, अभी भी टाइप ऑफ पनिशमेंट वही है, मतलब पहले भी रिग्रेस इंप्रिजनमेंट थी, अभी भी रिग्रेस इंप्रिजनमेंट ही है, बस उसके नंबर ऑफ ईयर्स कम कर दिए। This is known as what remission. उसी तरह से एक होता है कम्यूट। कम्यूट के अंदर क्या होता है, आपने टाइप ऑफ सेंटेंस कम कर दिया। कहने का मतलब क्या, अगर मान लो किसी को रिग्रेस इंप्रिजनमेंट दी हुई थी, उसको बोल दिया कि नहीं आपको सिंपल इंप्रिजनमेंट होगी। फर्क समझ आया? रिमिशन के अंदर क्या होता है, आपका पीरियड ऑफ सेंटेंस टाइम कम कर, करते हैं। कम्यूट के अंदर क्या होता है, टाइप ऑफ सेंटेंस में कमी कर दी जाती है कि रिग्रेस इंप्रिजनमेंट की जगह हमने क्या कर दिया, हमने कर दिया सिंपल इंप्रिजनमेंट। तो ये फर्क होता है। एक आखिरी बचा, that is reprieve. यहां पर क्या होता है ना, एक तरह की टेम्परेरी टाइम के लिए स्टे लगा दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर कॉन्विक्ट अगर मान लो उसको पार्डन चाहिए या कम्यूटेशन चाहिए, एनीथिंग लाइक that, तो एक प्रेसिडेंट साहब एक पर्टिकुलर टाइम के लिए उसके ऊपर रिप्राइव लगा देंगे, एक तरह की टेम्परेरी स्टे लगा देंगे कि अभी इसकी एग्जीक्यूशन नहीं होगी। तो ये होता है पांचों की पांचों पावर्स, ठीक है। तो कल वाले डिस्कस कर लिए, इन पांचों क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे, कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है, साथ में जो भी और Homework दिया है उसको भी आप अच्छे से करोगे। इसके साथ ही अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel only S nothing else पे जाके इसकी पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं फिर से बता दूं, कल नाइन्थ मार्च को Prelim booster नहीं आएगा क्योंकि हिंदू और न्यूज़पेपर ही, इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर ही पब्लिश नहीं होगा, बट आपके जो भी बैकलॉग्स हैं आप उनको अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा ताकि आपकी प्रिपरेशन में कोई दिक्कत ना आए। तो फ्रेंड्स I hope आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.